सरकार की तरफ से शुरू की गई Kanya sumangala Yojana के अंतर्गत सभी बेटियों के बैंक खाते में शिक्षा के लिए दो हज़ार रुपये और शादी के लिए दो लाख रुपये सरकार की तरफ से दिए जा रहे हैं। अगर आपके घर परिवार में भी बेटी है तो आप भी अपनी बेटी के लिए यह लाभ प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन लाभ लेने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा और दोस्तों रजिस्ट्रेशन भी शुरू हो चुके हैं। इसके बारे में हम आपको संपूर्ण जानकारी यहाँ पर देने वाले हैं कि आपकी बेटी को शिक्षा के लिए कब और कितने पैसे दिए जाएंगे और क्या इसके नियम हैं, कैसे बैंक खाते में पैसे ट्रांसफ़र किए जाते हैं, इसकी पूरी प्रक्रिया हम आपको यहाँ पर देने वाले हैं। दोस्तों हमारा आपसे छोटा सा निवेदन है कि वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखिएगा, तभी आप इसके बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। बेटी की कितनी उम्र होनी चाहिए, कौन-कौन बेटी इसके लिए आवेदन कर सकती है, किन बेटियों को यह लाभ दिया जाएगा, संपूर्ण जानकारी आपको दी जाएगी। आपसे हमारा छोटा सा निवेदन है कि वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि मुख्यमंत्री सुमंगला योजना के अंतर्गत मिलने वाला लाभ, मिलने वाली धनराशि आपको कैसे दी जाएगी और दोस्तों क्या पूरी प्रक्रिया है। तो दोस्तों यहाँ पर जो पहली किस्त दी जाएगी वह बेटी के जन्म के समय दी जाती है। वहीं दोस्तों दूसरी किस्त बेटी को टीकाकरण के वक्त दी जाती है। और दोस्तों जब बेटी का एडमिशन सिक्स क्लास में होता है तो बेटी को तीन हज़ार रुपये दिए जाते हैं। सीधा पैसा बेटी के बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जाता है। वहीं दोस्तों जब बेटी आठवीं क्लास में जाती है तो सरकार की तरफ से पूरे पाँच हज़ार रुपये बैंक खाते में ट्रांसफ़र करने होते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि हम आपको यह भी बताने वाले हैं कि आवेदन करने के लिए आपको कौन-कौन से दस्तावेजों की आवश्यकता होगी। वहीं दोस्तों जब आपकी बेटी हाई स्कूल में एडमिशन लेती है या फिर पास कर लेती है, यहाँ पर बताया गया है कि हाई स्कूल पास करने पर सात हज़ार रुपये प्रदान किए जाएंगे। यानी कि जब आपकी बेटी टेंथ क्लास को पास कर लेती है तो सात हज़ार रुपये उनको दिए जाते हैं ताकि वह नेक्स्ट क्लास में एडमिशन ले सके, ट्वेल्थ क्लास में एडमिशन ले सके। वहीं जब आपकी बेटी इंटरमीडिएट यानी कि दोस्तों यहाँ पर इंटर में एडमिशन लेती है तो उनको सीधे यानी कि आठवीं आठवीं पास करने के लिए पाँच हज़ार रुपये और दोस्तों यहाँ पर दसवीं पास करने के लिए सात हज़ार रुपये जब दसवीं पास कर लेती है। और दोस्तों जब बारहवीं पास कर लेती है बेटी तो उनको आठ हज़ार रुपये दिए जाते हैं ताकि वह आगे पढ़ सके और दोस्तों ग्रेजुएशन में एडमिशन ले सके या फिर कोई भी डिप्लोमा कर सके। ठीक है, तो आठ हज़ार रुपये यहाँ पर सरकार की तरफ से दिए जाते हैं। लेकिन दोस्तों यह तो रही आपकी बात शिक्षा की कि शिक्षा के लिए सरकार की तरफ से यह धनराशि दी जाएगी। लेकिन जब बेटी की आयु 21 वर्ष हो जाती है तो बेटी को 2 लाख रुपए शादी के लिए भी आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है। जी हाँ दोस्तों, शादी के लिए सरकार की तरफ से पूरे 2 लाख रुपए दिए जाते हैं। अब यह लाभ आप कैसे ले सकते हैं? तो दोस्तों आपको बता दें कि आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा और रजिस्ट्रेशन आप कहाँ पर करेंगे, क्या क्या दस्तावेज चाहिए होंगे, चलिए सबसे पहले दस्तावेजों के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले आप उत्तर प्रदेश के निवासी होने चाहिए, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर आपका आधार कार्ड, बेटी का Aadhaar card, passport size photo बेटी के, एक मोबाइल नंबर, आदिवास प्रमाण पत्र, बैंक अकाउंट विवरण, यदि बेटी गोद ली हुई है तो गोद लेने का आपके पास प्रमाण पत्र भी होना चाहिए। वहीं अभिभावक पहचान पत्र यानी कि जैसे कि उनके पेरेंट्स हैं उनका आईडी कार्ड चाहिए होगा और निवास प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। ठीक है, तो ये सभी दस्तावेज आपके पास होने चाहिए, तभी आप अपनी बेटी के लिए दोस्तों रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन दोस्तों आपको करना होगा मुख्यमंत्री Kanya सुमंगला योजना की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर। आप जैसे गूगल पर दोस्तों सर्च करेंगे तो आपके सामने पूरा जो ऑफिशियल पोर्टल है आपके सामने निकल कर आ जाएगा और वहीं से ही अब दोस्तों आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। कोई भी सवाल है दोस्तों सवाल कर सकते हैं, आपके सवाल का जवाब दिया जाएगा। और आपसे हमारा छोटा सा निवेदन है कि अगर वीडियो को आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।